बाकी प्रदेशों में जाता है ये बियार जो है देश की राजनेती का नर्व सेंटर है यहाँ से ही शुरुआत हूँ हिंदुस्तान के नागरिकों के दिल में नफरत नहीं है एक तरफ नोट बंदी की दूसरी तरफ जी एस्टी लागू की नतीजा ये हुआ जो लोग इस द बिजनेस वाले उन सब का काम बंद हो गया बड़े बड़े उधियोग पदियों की मोनोपली बंदी है आपको एक व्यक्ति नहीं मिलेगा 73 परसेंट वाला मीडिया के मालिकों की लिस्ट निकालिये बड़े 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 इनके जो पत्रकार है उनकी लिस्ट निकालिये पनोर मंकुर जो सोचता है वो करता है दिपांकर जी केसी वेनुगोपाल जी अकिलेश प्रशाद सिंग जी तारे कनवर जी शकीर खान जी गटबंदन के वरिश नेता और गटबंदन के प्यारे कार्यकरता बाई और बेहनो प्रेस के हमारे मित्रो इतने मित्र नहीं है प्रेस वाले आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार देश में जब भी बदलाव आता है वो बिहार में तुफान शुरू होता है यहां से तुफान बाकी प्रदेशों में जाता है यह बिहार जो है देश की राजनेती का नर्व सेंटर है यहां से ही शुरूआत होती है आज देश में विचारधारा की लगाई है एक तरफ नफरत हिंसा अहंकार और दूसरी तरफ महबब भाई चारा और एक दूसरे की इज़त जैसे मैंने यात्रा में कहा अगर आप गटबंदन को समझना चाहते हो एक लाइन में समझा जा सकता है नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोलते हैं हम इस देश में नफरत क्यों पहल रही है ये नफरत का देश नहीं है आप सब जानते हो आपके दिल में हिंदुस्तान के नागरिकों के दिल में नफरत नहीं है महबबत है प्यार है एक दूसरे का आदर है तो सवाल उठता है कि इस देश में नफरत क्यों फैल रही है भाई और बेहनो नफरत का सबसे बड़ा कारण देश में अन्याए है अन्याए युभाव के खिलाफ अन्याए आप सब के खिलाफ अन्याए किसानों के खिलाफ अन्याए समाजे के अन्याए आर्थे के अन्याए प्रधान मंत्री जी दो तीन बड़े अरब पतियों के लिए काम करते है दो तीन लोगों के लिए काम करते है उनका सोला लाग करोर रुपिया प्रधान मंत्री ने पिछले दस सालों में माव किया है मैं आप से पूछना चाहता हूँ उन्होंने हिंदुस्तान के किसान का कितना कर्जा माफ किया हिंदुस्तान के मजदूरों का कितना कर्जा माफ किया इसलिए देश में नफरत फैल रही है 40 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में है क्यूं? क्यूंकि BJP ने छोटे वियापारियों को, किसानों को, small और medium वाले businesses को नश्ट कर दिया है एक तरफ नोट बंदी की, दूसरी तरफ GST लागू की नतीजा यह हुआ, जो लोग इस देश को रोजगार देते हैं छोटे बिजनेस वाले, small और medium बिजनेस वाले, उन सब का काम बंद हो गया जहां भी देखो, बड़े बड़े उधियोग पतियों की मोनोपली बंदी है एक उधियोग पति के हाथ में हिंदुस्तान के सारे के सारे पोर्ट, एरपोर्ट, इंफ्रस्क्रक्चर, डिफेंस की इंडेस्ट्री, सारे की सारी नरेंद्र बोधी जी ने एक उधियोग पति को पकड़ा दी आप लोगों के लिए इस देश में कुछ नहीं बचा है, मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, इस देश में पिछ्री जाट के कितने लोग हैं, कितनी अबादी है पिछ्री जाट की, 50% 50% दलितों के कितनी अबादी है 15% आदिवासियों के कितनी अबादी है 8% कितनी बनती है वाई, कितनी होती है 73, 73% अब देखिए, 73% में से हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कमपनियों में, उनकी मालिकों की लिस्ट निकालिये, आपको एक व्यक्ति नहीं मिलेगा 73% वाला, उसके बाद मीडिया के मालिकों की लिस्ट निकालिये, बड़े बड़े इनके जो पत्रकार हैं उनकी लिस्ट निकालिये, आपको 73% में से एक नहीं मिलने वाला है, उसके बाद प्राइवेट हस्पतालों के मानिकों की लिस्ट निकालिए स्कूल और कॉलेज चलाते प्राइवेट स्कूल प्राइवेट कॉलेज प्राइवेट युनिवर्सिटी उनकी लिस्ट निकालिए उधर आपको 73% का कोई नहीं मिलेगा उसके बाद जो हिंदुस्तान को नपे ब्यूरोक्राइट चलाते आई एक वाले उनकी लिस्ट निकालिए उधर आपको तीन पिछले बर के लोग मिलेंगे तीन दलिट मिलेंगे और एक आदिवासी मिलेगा और अगर हिंदुस्तान की सरकार सो रुपे खर्च करती है बजट में अगर सो रुपे खर्च होते हैं तो 73% की 6% की 6 रुपे की भागिदारी बनती है तो यह जो 73% है और उसमें अगर आप जोड़ना चाहते हो तो गरीब जेनरल कास के लोगों को भी जोड़ लो इनके लिए इस देश में कोई रास्ता नहीं बचा है पहले क्या होता था पहले पब्लिक सेक्टर होता था उसमें गरीबों को रास्ता मिलता था नोकरी मिल जात ता जैसे बीहर में तेजेश-फुझी ने का किया जैसे चतिसगर में हमने किया करनातक में तलंगाना में हम कर रहे हैं इस कि मगा नेरेंद्र बोदी जी ने यह सारे के सारे रास्ते बंद कर दिये से नमे आप जाते थे वहां अग्निवीर लागू कर दिया और देखना अगनीवीर लागू किया और अगनीवीर में पहली बार इस देश में दो तरीके के शहीद होंगे एक शहीद होगा उसको शहीद का दर्जा मिलेगा उसे पेंशन मिलेगी उसे कैंटीन मिलेगी और इसे गाउं में शहर में आदर मिलेगा दूसरा शहीद होगा अगनीवीर होगा वो शहीद होगा उसे शहीद का धर्जा नहीं मिलेगा उसको पेंशन नहीं मिलेगी उसको कैंटीन नहीं मिलेगी और उसको ट्रेनिंग भी सही नहीं मिलेगी एक तरफ चाइना के सेनिक, पाकिस्तान के सेनिक, सालों की ट्रेनिंग लेते है और हमारे युवाओं को नरेंद मोदी, छे महीने की ट्रेनिंग देने के बाद, उनके सामने खड़े करने की कोशिश कर रहा है नतिजा आप जानते हो, मैं ज्यादा नहीं बोलना चाहता हूँ क्योंकि लालू जी को बोलना है, यह देखो लालू जी को बोलना है, मगर मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूँ बीजेपी के लोगों को गलत फेहमी में नहीं होना चाहिए पनोर मंको जो सोचता है वो करता है तो जोईन बटन दबा दी पेटियम नमबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद